हाय मेरे दोस्तों, कैसे हैं सब। तो चले आज बनाएंगे Pizza बिना ओवन के कैसे कढ़ाई में आप Pizza बना सकते हैं, तो वो रेसिपी आपको सिखाएंगे। बहुत ही आसानी से बन जाता है। तो चले शुरू करते हैं Pizza Recipe. अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो ज़रूर पहले सब्सक्राइब कर ले, लाइक शेयर और कमेंट करें। अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करें।
तो यहाँ पे मैंने लगभग पौने कप गर्म पानी लिया हूँ, गुनगुना गर्म, और इसमें डाल देंगे एक चम्मच ईस्ट, Dry Yeast, और डाल देंगे थोड़ा सा नमक और आधा चम्मच चीनी। तो इसको अच्छा से मिक्स कर लेंगे अच्छा से और साइड करके इसको पाँच छः मिनट के लिए रख देंगे। तो यहाँ पे हमने बोनलेस चिकन ले लिया हूँ थोड़ा डेढ़ सौ ग्राम करीब। इसमें डाल देंगे नमक, अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे, इसमें थोड़ा सा हल्दी डाल देंगे, थोड़ा जीरा पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला और थोड़ा सा सोया सॉस। तो अच्छा से इसको मिक्स कर लेंगे। आप चाहे तो मिर्ची पाउडर भी इसमें डाल सकते हैं, पर इतना खास ज़रूरत नहीं है इसमें। मैं जस्ट थोड़ा सा इसको किया। तो देखिए राइस हो चुका है, अच्छे से फूल गया है ये। तो इसमें अभी मैदा डाल के अच्छे से, यहाँ पे लगभग डेढ़ कप मैदा यूज़ किया हूँ, और इसको अच्छा से मिला के एक बढ़िया से इसको गूंद लेंगे। अगर पानी कम ज़्यादा है तो हल्का गर्म पानी आप इसमें यूज़ कर सकते हैं, तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। तो देखिए अच्छे से हमने इसको गूंद लिया हूँ। बहुत ही आसान है रेसिपी, अगर थोड़ा सा ध्यान लगा के करेंगे तो कोई बात नहीं इसमें। तो इसको किसी में रखे, कोई भी बर्तन में रखिए, इसको ढक के पंद्रह बीस मिनट के लिए रख दीजिए। तो तब तक हम चिकन को पका लेते हैं। तो कढ़ाई में आधा चम्मच तेल डालें और चिकन को कढ़ाई में डाल के अच्छे से थोड़ा पका लेते हैं। तो ढक्कन लगा के पाँच छः मिनट पका लेंगे और बीच बीच में ऐसे थोड़ा पलटी करते रहेंगे जब तक ना हमारा चिकन पूरी तरह से पक जाए।
तो और एक बार ढक के थोड़ा सा पकाएंगे। ये चिकन बहुत जल्दी पक जाएगा क्योंकि छोटा छोटा पीसेस भी है और बोनलेस भी है। अगर थोड़ा कच्चा भी रहेगा तो भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा, क्योंकि Pizza के साथ भी कम से कम पंद्रह से बीस मिनट पकेगा। तो पक चुका है चिकन को साइड कर देते हैं। तो दूसरा एक कढ़ाई ले लिया और कढ़ाई में हम डाल देंगे लगभग एक के जी नमक। ठीक है दोस्तों, इसको थोड़ा सा अच्छे से साइज कर लेना है। उसके बाद इस तरह से एक स्टैंड रख लेना है। अगर आपके पास स्टैंड नहीं है तो आप कोई भी एक कटोरी को नमक के अंदर थोड़ा सा अच्छे से लगा के भी कर सकते हैं। तो नमक से उसमें थोड़ा सा हाइट रखना है कटोरी का। ठीक है दोस्तों, तो उसको ढक के हमने गर्म करने के लिए रख दिया। यहाँ पे बैटर भी हमारा तैयार हो चुका है। तो देखिए ये भी बहुत अच्छे से राइस कर चुका है। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा मैदा छिड़क के फिर इसको निकाल रहा हूँ। अगर आप चाहे तो हाथ में थोड़ा सा तेल लगा के भी इसको यूज़ कर सकते हैं, निकाल सकते हैं। तो देखिए आपको एक नया प्रोसेस सिखा रहा हूँ, अगर अच्छा लगे तो इसको आप बना सकते हैं, पूरा ही ऑप्शनल है आपके लिए। तो देखिए जो टो है हमारा रेडी हो चुका है। तो इसमें से हम छोटा सा एक टुकड़ा, लगभग तीन हिस्से के एक हिस्से एक छोटा सा टुकड़ा काट के एक अलग से हमने रोटी बनाएंगे इसका। ठीक है, इसको अब, अब बताता हूँ इसको क्या कैसे काम करता है इसका। इसको एक पतला सा रोटी बेल लीजिए। आपको जितना बड़ा Pizza बनाना है उस हिसाब से Pizza के साइज़ का ही आप इसको बना सकते हैं, पतला करके, मोटा नहीं रखना इसको, पतला ही बेलना है। तो देखिए तैयार हो चुका है। इसको हम सेक लेंगे। ठीक है, तो इसके लिए मैंने क्या किया, अलग से कोई भी तवा गर्म नहीं किया। देखिए नमक का जो ढक्कन रख ढक के रखा था उसी का ढक्कन बहुत गर्म हो चुका है, तो इसमें हम फ्राई कर लेंगे। देखिए थोड़ा सा मैदा हमने इसमें छिड़का, क्योंकि डायरेक्ट फ्राई करने जाएंगे तो उसमें चिपक जाएगा, इसलिए हल्का सा मैदा छिड़क लीजिए इसमें। और इसको पूरा पकाना नहीं है, जस्ट हल्का पकाना है, थोड़ा पूरा ही नरम रहना चाहिए। ठीक है ना दोस्तों, जस्ट हल्का बबल्स आना चाहिए इसमें। तो देखिए अच्छे से ये भी हो चुका है तैयार। तो इसको रख देते हैं, कहीं भी रख सकते हैं। मैं एक प्लेट में यहाँ पे डाल के रख रहा हूँ, आप देख सकते हैं रोटी तैयार हो चुका है। तो इससे क्या होगा ना दोस्तों, चीज़ जो है डबल लेयर हो जाएगा इस ये यूज़ करने से। और नहीं चाहिए आपको तो उसको भी आप स्किप कर सकते हैं। तो बड़ा वाला जो मैदा का टो है उसको हम अभी चाहे आप हाथ से भी इस तरह से फैला सकते हैं, नहीं तो इस तरह से बेलन ले लीजिए और बेलन के सहारे आपको जितना बड़ा है कर सकते हैं।
तो डेढ़ कप लेने से एक लास्ट Pizza बन जाएगा मैदा का। तो देखिए हमने बेल लिया हो इसको। ठीक है दोस्तों, ये देखिए मैं यहाँ पे एक एल्युमिनियम का ढक्कन में बना के दिखा रहा हूँ। आप ऐसे नहीं है कि हमारे पास Pizza वाला ट्रे नहीं है तो बनेगा नहीं, कुछ नहीं है। इसमें थोड़ा सा बटर लगाइए, अच्छे से बटर लगाना दोस्तों, कहीं भी छूटना नहीं चाहिए, कहीं छूटना नहीं चाहिए तो अच्छे से लगाना है बटर। आप स्टील का ट्रे हो किसी में भी कोई भी ढक्कन में बना सकते हो। तो यहाँ पे थोड़ा सा मैदा छिड़क देना है अच्छा से, क्योंकि प्योर बटर में नहीं रखना है। तो इस तरह से थोड़ा सा हिलाइए और मैदा को, बचा हुआ मैदा ऐसे निकाल दीजिए। तो क्या होगा, आपका बिल्कुल भी नीचे नहीं चिपकेगा। ओके, तो ढक्कन हमारा रेडी हो चुका है। तो हमने अभी जो बेल के रखा हो Pizza का जो बेस, इसको इसमें डाल दीजिए। डालने के बाद आप चारों साइड में हाथ से थोड़ा सा और लंबा कर लीजिए। ठीक है, इस तरह से दबा दबा के थोड़ा सा लंबा कर लीजिए। उसके बाद क्या करना है दोस्तों, एक कांटा लेना है और कांटा के सहारे इसको पूरा छेद कर लेना है चारों साइड में इस तरह से। तो खिड़की से बहुत ज़्यादा धूप आ रहा है इसलिए आपको शायद देखने में थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है, पर आपको दिखाता हूँ। बहुत अच्छे से इसको पिक कर लेना है एकदम अच्छा से, नहीं तो क्या होगा, आप जैसे Pizza डालेंगे ना, अगर छेद अच्छे से नहीं करेंगे तो पूरा फूल जाएगा और चीज़ बाहर निकल जाएगा। तो अभी देखिए ये कोना पकड़ के चारों साइड में थोड़ा सा मोड़ लेना है। ठीक है दोस्तों, इस तरह से देखिए थोड़ा सा फोल्ड कर लेने से क्या होगा, इसका जो लुक है बिल्कुल आपका डोमिनोज Pizza जैसा लुक आ जाएगा। ठीक है, इस तरह से कोना पूरा मोड़ लीजिए। तो देखिए ये देखिए पूरा पिक कर, तो Pizza बेस तैयार है। इसके ऊपर देखिए ये जो चटनी है Pizza का सॉस, ये भी होममेड है। चाहे तो आपका इसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देता हूँ, आप चाहे तो देख के घर में बना सकते हैं। तो Pizza सॉस को इसमें फैला ले पूरा अच्छे से, कहीं भी छूटना नहीं चाहिए, एकदम चारों साइड में अच्छे से Pizza सॉस को लगा देना है। ठीक है, तो Pizza सॉस तैयार है। ओके, तो इसमें ये जो मोज़रेला चीज़ देख रहा है ये भी होममेड है, इसको भी हमने घर में ही बनाया हूँ। इसका भी लिंक मैं दे दूँगा नीचे, तो आपको उससे भी देख के बना सकते हैं, घर में आसानी से बना सकते हैं। ओके, तो पूरा चीज़ इसमें क्या किया, नीचे हमने थोड़ा सा चीज़ डाला हो, बहुत ज़्यादा नहीं। ठीक है, और इसके ऊपर हमने जो रोटी बना के रखा था उसको हम इसके ऊपर ही आराम से डाल देंगे। देखिए दोस्तों रोटी थोड़ा सा छोटा हो गया और बड़ा करना चाहिए था, कोई नहीं। फिर इसके ऊपर हमने जो हमारा जो सॉस है इसको लगा देंगे और ऊपर से डाल देंगे मोज़रेला चीज़ फिर से, तो अच्छा से डाल देंगे इसमें। ठीक है, इसके बाद जो है आपका मन चाहे सब्जी जो भी आप डालना चाहे आप डाल सकते डाल सकते हैं। टमाटर, प्याज, शिमला मिर्च, अगर ऑलिव है तो डाल सकते हैं। और चिकन जो फ्राई करके रखा था चिकन भी हमने इसमें डाल दिया। ठीक है, ये देखिए बिल्कुल तैयार हो चुका है और बहुत अच्छा से ये बनके तैयार हो चुका है। ठीक है, अब आया इसको सेकने के बारी। देखिए ये पूरा हीट हो चुका है, फुल हीट में रखा था, ठीक है ना, एकदम लो फ्लेम में नहीं, हाई फ्लेम में। और रखना भी है बड़ा आराम से, कढ़ाई बहुत गर्म होता है इस टाइम, अगर कहीं भी लगेगा तो सफ़ेद हो जाएगा हाथ भी। तो ढक के इसको पंद्रह से बीस मिनट पकने दे बस। तो देखिए उसके बाद जो लुक है दोस्तों, आप बिल्कुल देख सकते हैं, एकदम दुकान के जैसा रेस्टोरेंट स्टाइल या आप जो बोले डोमिनोज स्टाइल बिल्कुल बराबर बना। और निकलना भी उसी तरह से है क्योंकि पूरा गर्म है दोस्तों। बहुत ही आराम से निकालिए, कहीं हाथ ना जल जाए। ठीक है, आप चाहे कोई भी कपड़ा या किसी भी से ऐसे पकड़ के आराम से निकालिए। उसके ऊपर आप चाहे ऑर्गेनो, चिली फ्लेक्स, जो आपका मन चाहे फ्लेवर आप डालें और एकदम घर बैठे डोमिनोज Pizza का मज़ा लें। तो दोस्तों रेसिपी अच्छा लगने से ज़रूर लाइक करें, शेयर करें। उम्मीद है रेसिपी आपका अच्छा लगा होगा। तो देख सकते हैं पूरा ही होममेड चीज़ हो गया, सॉस हो गया, Pizza बेस ऑल। तो thank you for watching.